चैनल पर नए हैं to subscribe and like comment share ज़रूर करें। बूढ़ा युग के सवाल का जवाब देते हुए कहता है, नहीं बिटुआ YAKSHINI अब मर्दों को अपना शिकार नहीं बनाती। क्यों बाबा, क्या YAKSHINI यहाँ से चली गई है जो अब वो अपना मर्दों को शिकार नहीं बनाती है? वो बूढ़ा युग के पास जाते हुए कहता है, वो गई नहीं है, शांत हो गई है। शांत हो गई है मतलब? मतलब ये कि आज से तेरह साल पहले उस ग्रेवयार्ड कोठी में एक लेखक बाबू रहते थे। उन लेखक बाबू को ही उस YAKSHINI ने अपना आखिरी शिकार बनाया था। तुम्हें पता है लेखक बाबू की किसी को लाश तक नहीं मिली थी, पर उनका कमरा पूरा खून से सना हुआ था। हर जगह खून ही खून था, दीवारों पर, किताबों पर, टेबल पर, हर जगह, एक कोना ऐसा नहीं बचा था जहाँ पर खून ना हो। ये बात सुनकर युग डरा नहीं बल्कि उदास हो गया। अचानक से उसकी आँखों में नमी आ गई थी। बूढ़ा इस बात को भाप लेता है और युग के कंधों पर हाथ रखते हुए पूछता है, क्या हुआ बेटा, लेखक बाबू के बारे में सुनकर तुम्हारा चेहरा क्यों उतर गया? युग अपने दिल पर पत्थर रखते हुए कहता है, क्योंकि आप जिस लेखक बाबू की बात कर रहे हैं वो और कोई नहीं बल्कि मेरे पिता थे। क्या इसका मतलब ये कि तुम वो लेखक बाबू के बेटे हो? हाँ, मैं उन्हीं का बेटा हूँ युग। बूढ़ा अपनी बात को आगे जारी रखते हुए कहता है, गाँव वालों का कहना था कि उस YAKSHINI ने ही लेखक बाबू को मारा था। उसी दिन से उस ग्रेवयार्ड कोठी को बंद कर दिया गया और कोठी के बंद होने के साथ ही अमावस्या और पूर्णिमा की रात मर्दों के शिकार होने भी बंद हो गए। कुछ गाँव वालों का तो ये तक कहना है कि शायद लेखक के साथ संभोग करके उस YAKSHINI की हवस मिट गई, इसलिए वो शांत हो गई। युग कुछ सोचते हुए कहता है, पर जब हवस मिट गई थी तो उस YAKSHINI ने मेरे पिता को क्यों मारा? और आपने कहा था कि संभोग करने के बाद YAKSHINI अपने शिकार के शरीर में से खून चूस लेती है, तो फिर मेरे पिता का खून कमरे में हर जगह कैसे फैला था? YAKSHINI ने उनका खून क्यों नहीं पिया? पता नहीं उसने लेखक बाबू का खून क्यों नहीं पिया। ये राज उनकी मौत के साथ ही ग्रेवयार्ड कोठी में दफन हो गया था। YAKSHINI हर शिकार के साथ संभोग करने के बाद सीधे उसे मौत के घाट उतारती थी, इसलिए हवस खत्म होने के बाद भी उसने लेखक बाबू को भी मार दिया होगा। पर कुछ गाँव वालों का कहना था कि लेखक बाबू कई सालों से खोजबीन पूछताछ करके YAKSHINI पर कोई किताब लिख रहे थे, इसकी भनक उसे लग गई थी। एक ये भी कारण हो सकता है और फिर अमावस्या आते ही YAKSHINI ने लेखक बाबू को मार दिया होगा। नहीं, वो किताब तो कहीं नहीं है, सुना है प्रकाशित ही नहीं हो पाई, शायद ग्रेवयार्ड कोठी में हो।
क्या कहा आपने ग्रेवयार्ड कोठी में? हाँ ग्रेवयार्ड कोठी में, पर मैं तुम्हें एक सलाह देता हूँ, वो YAKSHINI शांत हो चुकी है तो बेहतर है उसे शांत ही रहने दो, उसके अंदर की वासना को फिर मत जगाओ वरना पता नहीं और कितने मर्दों की जान ले ले। आप मुझे डरा क्यों रहे हैं? मैं डरा नहीं रहा हूँ, तुम्हें बस आगाह कर रहा हूँ बिटुआ, मौत के आने से पहले चेतावनी देनी पड़ती है। मतलब तुम शहर के लोग मतलबी बहुत होते हो बिटुआ, हर बात में मतलब ढूंढते हो, मतलब कुछ नहीं। वैसे आप बहुत कुछ जानते हैं उस ग्रेवयार्ड कोठी के बारे में, आखिर कैसे? जानूँगा कैसे नहीं, मेरा पुराना रिश्ता जो है। युग उस बूढ़े को घूरते हुए पूछता है, क्या कहा पुराना रिश्ता है? क्या रिश्ता है आपका ग्रेवयार्ड कोठी से? बूढ़ा बड़ी बड़ी आँखें करते हुए कहता है, मेहंदी पथार। युग अपना मुँह फाड़ते हुए कहता है, मेहंदी पथार मतलब? मतलब ये बिटुआ की मेहंदी पथार स्टेशन आ गया है, चलो जल्दी उतर जाओ। ट्रेन मेहंदी पथार स्टेशन पर आकर रुक गई थी। युग और वह बूढ़ा अपना अपना सामान लेकर ट्रेन से नीचे उतर जाते हैं। स्टेशन ज्यादा बड़ा नहीं था और पूरा सुनसान पड़ा हुआ था। स्टेशन पुराने जमाने का था। लाइट भी एक दो ही जल रही थी जो बार बार बंद चालू हो रही थी। ट्रेन अभी स्टेशन से निकली ही थी कि तभी युग की नज़र बूढ़े के हाथ में जो झोला था उस पर पड़ती है और वो देखता है कि उसके अंदर कई सारे कमल के फूल रखे हुए थे। युग सोचने लग जाता है, ये बूढ़ा इतने सारे फूलों का क्या करने वाला है। जैसे ही बूढ़ा स्टेशन पर उतरा था जल्दी जल्दी कदम बढ़ाने लग गया था, जैसे उसे कहीं जाने में देर हो रही हो। युग के मन में कमल के फूलों वाली बात खटकती जा रही थी, उससे रहा नहीं जाता और वो उस बूढ़े से पूछ ही लेता है, वैसे बाबा आप इतने सारे कमल के फूलों का क्या करने वाले हैं? बूढ़ा अपने चेहरे पर मुस्कान लाते हुए कहता है, तो तुम्हारी नज़र चली ही गई, इन पर बड़ी तेज नज़र है। ये मेरे सवाल का जवाब नहीं हुआ बाबा, बताएँ ना आप इतने सारे फूलों का क्या करने वाले हैं? अरे पूजा आने वाली है ना, उसी के लिए है ये फूल। कैसी पूजा? पूर्णिमा की पूजा। पूर्णिमा की पूजा मतलब? तुम नहीं समझोगे, तुम गाँव में नए आए हो ना, धीरे धीरे समझ जाओगे। युग उस बूढ़े को हैरानी के साथ घूरे जा रहा था क्योंकि उसको उसकी बातें बिल्कुल समझ में नहीं आ रही थी। युग अपनी जींस पकड़ते हुए कहता है, अरे शिट, इसे भी अभी आना था।
हाँ बाबा, वो यहाँ पर कहीं वॉशरूम है क्या? बूढ़ा अपना सिर खुजाते हुए कहता है, वॉशरूम मतलब बिटुआ, मतलब टॉयलेट पेशाब घर बाबा। अच्छा ये बोलो ना तुम्हें टंकी खाली करनी है। युग चिढ़ते हुए कहता है, हाँ वही। वो तो नहीं है स्टेशन पर, पूरे देश की तरक्की हो गई पर मेहंदी पथार आज भी वैसा ही है जैसा पहले था। तो फिर मैं वॉशरूम मतलब टंकी खाली कहाँ पर करूँ? अरे इतनी सारी जगह है कहीं भी कर दो, वैसे भी अंधेरा है कोई नहीं देखने वाला। युग थोड़े आगे ट्रेन की पटरी के पास चले जाता है और टॉयलेट करने लग जाता है। युग टॉयलेट करते हुए कहता है, वैसे बाबा आपको यहाँ से कहाँ जाना है? रोगन का मुचा, मतलब आपको वो किशनोई नदी पार करके जाना पड़ेगा। हाँ, आपको डर नहीं लगता यदि उस यक्षिणी ने आपको पकड़ लिया तो? अरे मैंने कहा ना बिटुआ, उसकी वासना खत्म हो चुकी है, वो अब शिकार नहीं करती और वैसे भी आज पूर्णिमा या अमावस्या थोड़ी है जो वो मुझे अपना शिकार बनाए। वैसे आप रोगन का मुचा में कहाँ रहते हैं? रोगन का मुचा में किशनोई नदी का जो घाट है ना वहीं पर रहता हूँ। युग कुछ सोचते हुए कहता है, ये तो वही घाट है ना जहाँ पर वो यक्षिणी भटका करती थी। पापा कहते थे कि अक्सर यक्षिणी किशनोई नदी के दोनों घाट के पास ही भटका करती थी। कोई जवाब नहीं आता है। युग फिर पूछता है, बताए ना बाबा, आप चुप क्यों हो गए? बूढ़े का कुछ जवाब नहीं आ रहा था। युग सोचने लग जाता है कि बाबा कोई जवाब क्यों नहीं दे रहे। युग अपने पेंट की चैन बंद करता है और पीछे मुड़ने लग जाता है। जब वो पीछे मुड़ता है तो उसके रोंगटे खड़े हो जाते हैं। वो बूढ़ा अचानक से गायब हो गया था। युग के समझ नहीं आ रहा था कि वो बूढ़ा इतनी जल्दी कहाँ जा सकता था। युग अपना बैग उठाकर स्टेशन पर उस बूढ़े को ढूँढने लग जाता है, पर वो बूढ़ा उसे कहीं पर भी नहीं मिलता है। युग हैरान था ये सोचकर कि वो बूढ़ा एकदम से कहाँ गायब हो गया, पर थोड़ी ही देर बाद वो ये सोचकर संतुष्ट हो जाता है कि शायद वो बूढ़ा अकेले ही चले गया होगा और अच्छा ही हुआ चले गया, वरना यक्षिणी के बारे में बातें करके वो खुद तो डरता, साथ में उसे भी डराता। युग स्टेशन से बाहर निकलता है तो देखता है कि स्टेशन के बाहर एक भी ऑटो रिक्शा वाला नहीं था। ये गाँव में ना यही प्रॉब्लम होती है, टैक्सी ही नहीं मिलती। शहरों का विकास तो हो रहा है पर गाँव आज भी गाँव ही है, जरा सी तरक्की नहीं हुई यहाँ की, आज भी वैसा का वैसा है जैसे पहले था। इतना कहकर युग पैदल पैदल ही बंगलामुडा गाँव जाने के लिए निकल जाता है।
आधे एक घंटे में वह बंगलामुडा गाँव पहुँच जाता है। बंगलामुडा गाँव पार करने के बाद काला झाड़ी जंगल पड़ता है, जिसको पार करने के बाद ही किशनोई नदी आती है और वहीं से थोड़ी दूर पर युग की ग्रेवयार्ड कोठी थी जहाँ पर युग को जाना था। युग ने बंगलामुडा गाँव तो पार कर लिया था, पर काला झाड़ी जंगल के अंदर वो फंस गया था। किशनोई नदी जाने का रास्ता वो भूल चुका था। काला झाड़ी जंगल में अंधेरा इतना ज़्यादा था कि उसके समझ ही नहीं आ रहा था कि कौन सा रास्ता कहाँ पर जाता है। युग जंगल के अंदर लगे बाँस के पेड़ों को देखते हुए कहता है, अब क्या करूँ, आगे का रास्ता तो भूल गया मैं। दो तीन राउंड मार लिए पर बार बार घूम कर फिर के यहीं पर आकर रुक जाता हूँ। ये काली झाड़ी का जंगल तो पहेली बन गया है मेरे लिए, कुछ समझ नहीं आ रहा क्या करूँ। युग अपना मोबाइल निकालते हुए कहता है, यहाँ पर तो नेटवर्क भी नहीं आ रहा कि किसी को फोन करके बुला लूँ। युग के आसपास साल और बाँस के पेड़ लगे हुए थे। हवा के झोंके जब भी इन बाँस के पेड़ों के बीच में से निकलते थे तो ऐसा लगता था जैसे आपस में कोई फुसफुसा रहा हो। मोबाइल के टॉर्च की रोशनी में युग को ज़्यादा कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। युग सोच ही रहा था कि वो क्या करे, कैसे इस जंगल में से निकले, तभी उसे किसी के कदमों की आहट सुनाई देती है। कदमों की आहट सुनकर युग सहम जाता है और सोचने लग जाता है, इतनी रात में इस जंगल में कौन होगा। युग डरने लग जाता है और सोचने लग जाता है कहीं यक्षिणी तो नहीं, पर फिर वो अपने दिल को तसल्ली देता है, नहीं ये यक्षिणी वक्षिणी कुछ नहीं होती, सिर्फ कहानियां हैं जो मेरे पापा ने बनाई थी। कदमों की आहट धीरे धीरे तेज होते जा रही थी। ऐसा लग रहा था जैसे कोई युग के पास आ रहा हो। युग जमीन पर पड़ा बाँस का टुकड़ा उठा लेता है और कदमों की आहट सुनने लग जाता है। तभी युग देखता है कि उसके बगल में जो बाँस के पेड़ लगे हुए थे वो हिल रहे थे और आवाज उसी तरफ से आ रही थी। युग पूरी तरह तैयार हो गया था उस आहट का सामना करने के लिए। जैसे ही कदमों की आहट बंद होती है युग की आँखें फटी की फटी रह जाती है। उसके हाथ से बाँस का टुकड़ा अपना आप छुट जाता है और वो खुद डर के मारे झट से जमीन पर गिर जाता है। युग के सामने एक काला साया खड़ा हुआ था। युग डरते हुए अपना मोबाइल उठाता है और उसका टॉर्च उस काले साए पर मारते हुए कहता है, क कौन हो तुम? एक लड़के की आवाज सुनाई देती है, मैं अभिमन्यु। जब टॉर्च की रोशनी उस काले साए पर पड़ती है तो युग देखता है कि वो काला साया किसी और का नहीं बल्कि उसी की उम्र के एक लड़के का थी।
जिसके लंबे लंबे घुंघरालू गर्दन तक बाल थे और उसने आँखों में बड़ा सा चश्मा पहना हुआ था। उस लड़के के हाथ में कोई डिवाइस था जिसे देखकर ऐसा लग रहा था जैसे कोई रीडिंग नापने वाला डिवाइस हो। अभिमन्यु युग की तरफ़ हाथ बढ़ाते हुए कहता है, उठ जाओ, नीचे क्यों लेटे हुए हो? युग अभिमन्यु का हाथ पकड़ते हुए कहता है, लेटा नहीं हूँ, तेरे कारण डर गया था। क्या कहा मेरे कारण डर गया था क्यों? तू डरपोक है क्या? क्या बोला तूने? इतना कहकर युग अभिमन्यु के चेहरे पर टॉर्च मारने लग जाता है। जब युग गौर से अभिमन्यु का चेहरा देखता है तो हैरानी के साथ कहता है, कहीं तुम अभी तो नहीं। युग अपनी बात पूरी करता उससे पहले ही अभिमन्यु भी युग की तरफ़ उंगली करते हुए कहता है, और तुम युग है ना? इतना कहकर ही दोनों एक दूसरे के गले मिल जाते हैं। अभिमन्यु युग के बचपन का दोस्त था। युग अभिमन्यु के बालों को हाथ लगाते हुए कहता है, तू तो बहुत बदल गया है यार, बड़े बड़े बाल, आँखों में बड़ा सा चश्मा। अभिमन्यु कहता है, बदल तो तू भी गया है बहुत यार, ये बता कब आया और कहाँ जा रहा है तू इतनी रात में? बस आज ही आया, ये मान ले एक दो घंटे पहले और मैं तो अपने घर ग्रेवयार्ड कोठी जा रहा हूँ, तू बता तू कहाँ जा रहा है इतने सुनसान जंगल में, वो भी इतनी रात में, और तूने ये बाल इतने बड़ा के क्यों रखे हैं, एक पल तो मुझे लगा जैस वो थी। अभिमन्यु हैरानी के साथ पूछता है, वो थी मतलब? युग बात को घुमाते हुए कहता है, छोड़ना और तू पहले मेरे सवाल का जवाब दे, ये बता तू इतनी रात में यहाँ पर क्या कर रहा है, मुझे तो कुछ गड़बड़ लग रही है। यार गड़बड़ वड़बड़ कुछ नहीं है, अगर मैंने बता दिया कि मैं यहाँ पर क्या कर रहा था तो तू हंसेगा, इसलिए बेहतर होगा कि मत जान। अरे नहीं हंसूगा भाई, पहले तू बता तो यहाँ पर क्या कर रहा था। अभिमन्यु धीरे से कहता है, मैं यहाँ पर भूत पकड़ रहा था। युग को सुनाई नहीं देता और वो फिर पूछता है, क्या कहा? अभिमन्यु युग के कान में चिल्लाते हुए कहता है, भूत पकड़ रहा था यार। अभिमन्यु की बात सुनकर युग ज़ोर ज़ोर से हंसने लग जाता है और कहता है, तू पागल हो गया है क्या? ये कैसी बात कर रहा है? मुझे लगा तेरी बचपन की ये आदत भूतों पर विश्वास करने की चली गई होगी और तू अब समझदार हो गया होगा, पर तू तो अभी भी नहीं सुधरा यार, पूरा वैसा का वैसा है जैसे बचपन में था, डब्बा का डब्बा।
अभिमन्यु नाराज होते हुए कहता है, मैंने कहा था ना तू हंसेगा इसलिए नहीं बता रहा था। युग को गिल्टी फील होने लगता है और वो धीरे से कहता है, सॉरी यार, चल छोड़ ये बता क्या करता है आजकल तू? मेरी गुवाहाटी में जॉब है, अभी छुट्टियां मनाने आया हूँ। गुवाहाटी में जॉब है पर किस चीज़ की? अभी तो बताया। क्या बताया? भूत पकड़ने की। मैं एक सर्टिफाइड पैरानॉर्मल एक्टिविटी एक्सपर्ट हूँ, हम लोग भूत खोजने का काम करते हैं। अभिमन्यु की बात सुनकर युग अपनी हंसी रोक नहीं पा रहा था, वो हंसते जा रहा था। यार तू हंस क्या रहा है? हंस ले, जिनको कम नॉलेज होती है वो अक्सर अपने से ज़्यादा नॉलेज वालों को पागल ही समझते हैं। शायद तुझे पता नहीं है, हमारे इंडिया में दस सर्टिफाइड पैरानॉर्मल सोसाइटीज है जो भूत खोजने का काम करती है। मैं भी उसी सोसाइटी से सर्टिफाइड हूँ, समझा। युग हंसते हुए कहता है, फिर ये बता आज तक कोई भूत खोजा या नहीं खोजा? और वो कैसे? अभिमन्यु अपने हाथ का डिवाइस दिखाते हुए कहता है, इसकी मदद से। युग हैरानी के साथ पूछता है, ये क्या है? इसे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड मीटर कहते हैं। मतलब मतलब ये कि इस मीटर का इस्तेमाल एक टाइम के अंदर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड में होने वाले अंतर को जांचने के लिए किया जाता है। कहते हैं किसी जगह पर जब भूत प्रवेश करते हैं तो वहां की इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड में बदलाव आता है। इस तरह भूतों का पता लगाया जाता है। इसमें एक अलग तरह का सेंसर भी लगा होता है जो बजता है और हमें बताता है कि हमारे आसपास कुछ अदृश्य शक्तियां हैं। युग कुछ बोलता उससे पहले ही वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड मीटर बजने लग जाता है। युग हैरानी के साथ पूछता है, ये क्या हो रहा है? ये डिवाइस इतनी आवाज क्यों कर रहा है? अभिमन्यु अपने आसपास देखते हुए कहता है, ये संकेत है कि हमारे आसपास कुछ है। युग धीरे से कहता है, मतलब भूत। हाँ। अभिमन्यु के हाथ में जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड मीटर था वो लगातार बजते जा रहा था। उसकी आवाज धीरे धीरे तेज होते जा रही थी। युग इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड मीटर को देखते हुए कहता है, यार ये इतना आवाज क्यों कर रहा है? तू इसे बंद क्यों नहीं करता, वरना जंगली जानवर जाग जाएंगे और यदि वो जाग गए तो भूत प्रेत हमें मारे या ना मारे लेकिन वो हमें जरूर मार डालेंगे। अभिमन्यु चिढ़ते हुए युग से कहता है, युग तू तो ऐसे बोल रहा है जैसे मैं ये सब जानबूझकर कर रहा हूँ। ये डिवाइस अपने आप ही बजता है और वो भी तब जब आपके आसपास कोई पैरानॉर्मल एक्टिविटी हो रही हो। मतलब यह है कि हमारे आसपास जरूर कोई ना कोई अदृश्य शक्ति है।
अभिमन्यु उस इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फ़ील्ड मीटर को चारों तरफ़ घुमाने लग जाता है और जिस डायरेक्शन में इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फ़ील्ड मीटर से ज़्यादा आवाज़ आ रही थी उस ओर जाने लग जाता है। युग अभिमन्यु को रोकते हुए कहता है, कहाँ जा रहा है तू? अभिमन्यु बाँस के पेड़ से निकलते हुए कहता है, भूत को पकड़ने, चल जल्दी से मेरे पीछे आ जा, बहुत हंस रहा था ना तू मुझ पर, चला आज तुझे भूत दिखाता हूँ। युग अपनी बात पूरी कर पाता उससे पहले ही अभिमन्यु वहाँ से चले जाता है। युग भी अपना सामान उठाता है और अभिमन्यु के पीछे पीछे जाने लग जाता है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फ़ील्ड मीटर से आ रही आवाज़ का पीछा करते करते युग और अभिमन्यु दोनों ने काला झाड़ी जंगल पार कर लिया था और वो किशनोई नदी के पास पहुँच गए थे। अभिमन्यु इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फ़ील्ड मीटर को हवा में लेफ़्ट राइट करते हुए कहता है, आवाज़ तो यहीं से आ रही है मतलब भूत यहीं कहीं है हमारे आसपास। युग चिढ़ते हुए कहता है, ये क्या बोल रहा है अभिमन्यु तू, ये भूत वूत कुछ नहीं होते, छोड़िए तेरी मशीन। युग तू दो मिनट चुप रहेगा, मुझे अपना काम करने दे समझा, डिस्टर्ब मत कर, हम लोग भूत के बहुत करीब है, देखना आज मैं उसे पकड़ ही लूँगा। अभिमन्यु इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फ़ील्ड मीटर को लेकर किशनोई नदी के शुरुआती किनारे तक पहुँच गया था। नदी शांत लहरों के साथ बह रही थी जिसमें घुटनों तक पानी था। चाँद की चांदनी नदी के पानी पर छाई हुई थी। जैसे ही अभिमन्यु इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फ़ील्ड मीटर लेकर नदी में अपना पहला कदम रखता है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फ़ील्ड मीटर बजना अपने आप बंद हो जाता है। अभिमन्यु और युग दोनों शॉक्ड हो जाते हैं और सोचने लग जाते हैं कि अचानक से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फ़ील्ड बंद कैसे हो गया। वातावरण में अचानक से शांति छा गई थी। अभिमन्यु इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फ़ील्ड मीटर को अपने हाथ से ठोकते हुए कहता है, अरे ये क्या, इसमें से आवाज़ क्यों नहीं आ रही है, कहीं ये खराब तो नहीं हो गया। युग नदी के बाहर ही खड़ा हुआ था, वो वहीं से अभिमन्यु को ताना मारते हुए कहता है, खराब तो तब होगा ना जब ये सही होगा, इतना घटिया तो है तेरा ये डिवाइस, क्या नाम बताया था तूने? हाँ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फ़ील्ड मीटर, तुझे पता है इसने आवाज़ करना बंद क्यों कर दी? अभिमन्यु उदासी के साथ पूछता है, क्यों? क्योंकि शायद तुझे पता नहीं है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फ़ील्ड का एटमॉस्फेयर पर फर्क पड़ता है, मतलब ये कि जब वातावरण चेंज होता है तो मैग्नेटिक फ़ील्ड भी चेंज होता है, जिस कारण जब हम जंगल से यहाँ तक आए तो इसने यहाँ पर आकर आवाज़ करनी बंद कर दी, क्योंकि जंगल के अंदर के एटमॉस्फेयर में और नदी के पास के एटमॉस्फेयर में बहुत डिफरेंस है।
इलेक्ट्रॉनिक एंड इलेक्ट्रिकल इंजीनियर हूँ बेटा, इतना तो पता ही होगा, तेरी तरह झोला छाप पैरानॉर्मल एक्टिविटी एक्सपर्ट नहीं हूँ। मैं नहीं मानता, मुझे तो लगता है कि मेरा ये डिवाइस हमें बिल्कुल सही जगह पर लाया है। युग अभिमन्यु को घूरते हुए कहता है, और तुझे ऐसा क्यों लगता है? इसके दो कारण हैं। पहला कारण ये कि जब हम जंगल से यहाँ नदी तक आए तो उस बीच भी एटमॉस्फेयर चेंज हुआ होगा, तब ये बंद क्यों नहीं हुआ? यहाँ नदी पर आकर ही बंद क्यों हुआ? युग हैरानी के साथ पूछता है, और दूसरा कारण? दूसरा कारण यह है कि आज से तेरह साल पहले YAKSHINI हर पूर्णिमा और अमावस्या की रात किशनोई नदी पार करने वाले मर्दों के साथ संभोग करके उनके दिल का खून पीकर उन्हें मार देती थी। युग शोक्ड होते हुए कहता है, तो ये कहानी तुझे भी पता है? ये कहानी नहीं है, हकीकत है और ये बात बंगलामुडा और रोनकोमुचा गांव के बच्चे बच्चे को पता है, समझा? छोड़ ये सब, तो हाँ क्या बता रहा था मैं कि देख YAKSHINI मर्दों के साथ संभोग करके उन्हें मार देती थी यहीं पर इसी नदी के पास, तो उनकी आत्मा भी यहाँ पर भटक ही रही होगी ना, समझा? इसलिए तो मेरा ये डिवाइस यहाँ पर आकर बंद हो गया। युग घूरते हुए अभिमन्यु से पूछता है, तू ये YAKSHINI भूत प्रेत डायन पर भरोसा करता है? हाँ करता हूँ, क्यों तू नहीं करता? नहीं। अभिमन्यु युग के पास जाते हुए कहता है, तो फिर गले में ये काली माँ का लॉकेट क्यों पहना हुआ है? युग के गले में काली माँ का लॉकेट था जिसमें उन्होंने रौद्र रूप धारण किया हुआ था और उनके पैरों पर भगवान शिव थे। युग उस लॉकेट को हाथ लगाते हुए कहता है, ये लॉकेट माँ ने मुझे दिया था, उन्हीं की याद में पहनता हूँ, अब वो तो है नहीं इसलिए। युग अपनी बात पूरी करता उससे पहले ही अभिमन्यु कहता है, कुछ भी हो पर भरोसा तो करता है ना, भले ही माँ के कारण क्यों ना, तो फिर भूतों पर भी भरोसा करना सीख जा। पर जो चीज दिखाई नहीं देती उस पर विश्वास कैसे करूं? दिखते तो हमें भगवान भी नहीं है पर फिर भी हम उन पर विश्वास करते हैं ना। तुझे पता है ये जो भूत होते हैं ये हर वक्त हमारे साथ रहते हैं, हमारे साथ खाते हैं, सोते हैं, उठते हैं, बैठते हैं, सब काम करते हैं, पर ये हमें दिखाई नहीं देते, पता है क्यों? क्यों? क्योंकि इनके पास भी भगवानों की तरह शक्तियां होती है, शैतानी शक्तियां। भगवान और भूत दोनों एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। देख दोनों के हिंदी और इंग्लिश के शुरुआती अक्षर भ और जी से ही स्टार्ट होते हैं, चाहे फिर वो इंग्लिश का घोस्ट और गॉड हो या फिर हिंदी का भूत और भगवान। तू तो सही में इंटेलिजेंट वाली बातें करने लग गया यार, तुझे ये सब बातें कैसे पता?
युग हैरानी के साथ पूछता है, क्या कहा मेरे पापा ने बताए? पर कब? यार उनकी किताबों में लिखा है ये सब, तूने उनकी किताबें नहीं पढ़ा क्या? क्या तो लिखते थे यार, वो रोंगटे खड़े हो जाते थे पढ़ते पते। युग उदास होते हुए कहता है, नहीं मैंने नहीं पढ़ी, वैसे भी वो सब बस कहानियां हैं और कुछ नहीं। वो कहानी नहीं है युग, तुझे पता है एक लेखक वही लिखता है जो उसकी जिंदगी में घटित होता है, हो सकता है ये सब तेरे पापा के साथ हुआ हो। यार देख, मुझे ना मेरे पापा के बारे में बातें नहीं करनी, मैं बहुत थक गया हूँ, मुझे अभी आराम करना है, इसलिए मैं अपने घर ग्रेवयार्ड कोठी जाना चाहता हूँ। पर तू इतनी रात में ग्रेवयार्ड कोठी क्यों जा रहा है? तू तेरे रिश्तेदारों के घर रोनकोमुचा गांव जाना, मुझे उनके पास नहीं जाना। क्यों? युग अभिमन्यु के सवाल का कुछ जवाब नहीं देता है। अभिमन्यु युग के कंधों पर हाथ रखते हुए कहता है, तू अभी भी उनसे नाराज है क्या? नाराजगी किस बात की? नाराज तो हम उनसे होते हैं जो हमारे अपने होते हैं और वो मेरे अपने थोड़ी है। यार ऐसा मत बोल यार अभिमन्यु, छोड़ ना तू ये सब और जाने दे मुझ। अरे ऐसे कैसे? एक काम करता हूँ, मैं भी तेरे साथ चलता हूँ। सुना है YAKSHINI के दो ठिकाने थे, पहला किशनोई नदी और दूसरा ग्रेवयार्ड कोठी। तुझे कैसे पता ये बात? मुझे तो बहुत कुछ पता है YAKSHINI के बारे में, आखिर ऐसे ही थोड़ी सर्टिफाइड पैरानॉर्मल एक्टिविटी एक्सपर्ट बना हूँ मैं। यार बातें करना छोड़ और चल जल्दी, अब जाकर सीधे सोना है मुझे। वैसे अच्छा हुआ तू मिल गया मुझे, मैं तो रास्ता ही भूल गया था। क्या बोला? कुछ नहीं, वो देख वो रही तेरी ग्रेवयार्ड कोठी। अभिमन्यु ने अपने हाथ से राइट साइड की ओर इशारा करते हुए कहा। जिस ओर अभिमन्यु ने इशारा किया था, जब युग उस तरफ देखता है तो वो देखता है कि ग्रेवयार्ड कोठी का ऊपरी सिरा नदी से साफ साफ दिख रहा था। ग्रेवयार्ड कोठी ऊपरी सतह पर बनी थी, जिस कारण उसका गुंबद देखा जा सकता था। ग्रेवयार्ड कोठी नदी से करीब 600-700 मीटर दूर थी। ग्रेवयार्ड कोठी के ऊपर काले काले बादल मंडरा रहे थे, जिन्हें देखकर ऐसा लग रहा था कि वो काली शक्तियां थी जो युग के वहां पर आने का इंतजार कर रही थी। युग और अभिमन्यु पैदल पैदल ग्रेवयार्ड कोठी की तरफ जाने लग जाता है। कुछ ही देर चलने के बाद वह दोनों ग्रेवयार्ड कोठी के पास पहुंच जाते हैं।
ग्रेवयार्ड कोठी खेतों के एकदम बीच में बनी हुई थी। आसपास दूर दूर तक कोई घर नहीं था। ग्रेवयार्ड कोठी के पास करीब दो हेक्टेयर ज़मीन थी जो खाली पड़ी हुई थी। ग्रेवयार्ड कोठी दो मंजिला थी जिसमें बाहर से खिड़कियाँ देखने से लग रहा था कि करीब पचास से साठ कमरे होंगे। कोठी में ग्रे कलर किया गया था। अभिमन्यु ग्रेवयार्ड कोठी को देखते हुए कहता है, यार ये तो किसी फ़िल्म की हॉरर कोठी जैसे लग रही है, देख कोठी के ऊपर काले बादल भी कैसे मंडरा रहे हैं। युग चिढ़ते हुए कहता है, यार ये फ़िल्मों की नहीं मेरे पूर्वजों की कोठी है जो उन्होंने अंग्रेज़ों से खरीदी थी। हाँ पता है, मुझे मैंने डिटेल्स निकाली थी इस कोठी की, ये अंग्रेज़ लोग भी ना बड़े कमाल के थे। कैसे? तुझे पता है ये कोठी कब और क्यों बनाई गई थी? नहीं। आज से 200 साल पहले 24 अगस्त 1608 में अंग्रेज़ अपने इंडिया में आए थे। उस वक्त उनका भारत में शासन नहीं था और ना ही उनके रहने के लिए कोई ठिकाना था। जब वो मेघालय में आए तो उन्हें अपने बंगलामुडा गाँव में भी रहने नहीं दिया क्योंकि ये अंग्रेज़ गाय सुअर सब खाते थे और हमारे हिंदू धर्म में गाय को देवी माँ की तरह पूजा जाता है। उस वक्त अंग्रेज़ों के एक जर्नल ने मोटी रकम देखकर ज़मीन खरीदनी चाहिए पर गाँव वालों ने मना कर दिया। फिर क्या हुआ? होना क्या था, हम सबको पता है कि इंडिया में लालची लोग भरे हुए हैं। उस वक्त बंगलामुडा के राजा अंग्रेज़ों से मोटी रकम भी हथियाना चाहते थे और प्रजा को निराश भी नहीं करना चाहते थे, इसलिए उन्होंने बंगलामुडा गाँव के बाहर जो कब्रिस्तान वाली ज़मीन थी वो उन्हें बेच दी। गाँव वाले तो दिन में भी वहाँ पर जाने से डरते थे, पर ये अंग्रेज़ कहाँ किसी से डरने वाले थे, उन्हें भारत का खजाना जो लूटना था। उन्होंने कब्रिस्तान के ऊपर ही कोठी बना दी। गाँव वाले शुरू शुरू में इसे लाशों वाली कोठी कहते थे, फिर अंग्रेज़ों ने ही इसे ग्रेवयार्ड कोठी नाम दे दिया। अच्छा, जब भी दूसरे गाँव से अंग्रेज़ सैनिक आते थे तो उन्हें यहीं पर ठकराया जाता था, यहीं पर खातिरदारी की जाती थी। उनकी अयासियों का सारा सामान था, यहाँ पर रात रात भर मुजरा चलता था, तवायफें नाचा करती थी। और तू कह रहा था ना कि ये YAKSHINI नहीं होती, तुझे पता है यहाँ के अंग्रेज़ अफसरों ने अपनी डायरी में YAKSHINI का ज़िक्र किया है। YAKSHINI का नाम सुनकर युग चिढ़ जाता है और चिढ़ते हुए कहता है, तेरी ये कहानी खत्म हो गई हो तो क्या अब हम कोठी के अंदर चले या रात भर यहीं पर बैठकर कहानी सुनाने वाला है?
हाँ चल, मैंने रोका है तुझे ही कहानी सुनने में मज़ा आ रहा था इसलिए मैं सुना रहा था। ग्रेवयार्ड कोठी का दरवाज़ा करीब दस फुट ऊँचा था। जब युग और अभिमन्यु दरवाजे के पास पहुँचते हैं तो अभिमन्यु देखता है कि दरवाजे पर एक बड़ा सा ताला लगा हुआ था जिस पर जंग लग गया था। अभिमन्यु ताले को हाथ लगाते हुए कहता है, अरे इस पर तो ताला लगा हुआ है, तेरे पास ताले की चाबी है क्या? युग अपना बैग टटोलने लग जाता है और कहता है, रखी तो थी इसकी चाबी मेरे पास। कहाँ गई दिख क्यों नहीं रही? हाँ ये रही। युग अपने बैग से ताले की बड़ी सी चाबी निकाल लेता है। एक औरत की आवाज़ सुनाई देती है, खोल जल्दी, खोल जल्दी दरवाज़ा। युग हैरानी के साथ कहता है, यार तूने आवाज़ सुनी? अभिमन्यु पूछता है, कैसी आवाज़? औरत की आवाज़, यार वो कह रही थी खोल जल्दी दरवाज़ा। क्या कहा औरत की आवाज़? लगता है तेरे कान बज रहे हैं, अभी तो मुझे कह रहा था कि मैं कहानी सुना रहा हूँ, अब तू क्या कर रहा है? चल जल्दी ओपन कर कोठी, मैं भी तो देखूँ इसमें क्या क्या राज बंद है। युग चाबी को ताले के अंदर डाल देता है। जैसे ही चाबी ताले के अंदर जाती है आसमान में तेज बिजली चमकती है। बिजली इतनी तेज चमकी थी कि ऐसा लग रहा था आधी रात में उजाला हो गया हो। युग चाबी को ताले के अंदर घुमाने लग जाता है पर जंग लगे होने के कारण चाबी घूम नहीं रही थी। युग चाबी घुमाते हुए कहता है, अरे ये क्या, ये घूम क्यों नहीं रही? घूम जा, घूम जा, अब खुल भी जा। शिट। अभिमन्यु हैरानी के साथ पूछता है, क्या हुआ? यार चाबी अंदर ही टूट गई। क्या कहा चाबी टूट गई? पर कैसे? यार इतनी पुरानी चाबी है, ऊपर से जंग लगी हुई थी तो टूटेगी ही ना। अभिमन्यु अपने सिर पर हाथ रखते हुए कहता है, तो फिर अब क्या करे? युग कुछ कहता उससे पहले ही एक औरत की आवाज़ सुनाई देती है, पत्थर उठा और तोड़ दे ताला। युग कहता है, अच्छा आइडिया है, पर तू लड़की की आवाज़ में क्यों बोल रहा है? अभिमन्यु हैरानी के साथ कहता है, मैंने क्या कुछ बोला, मैं तो जब से चुप हूँ। युग अभिमन्यु की बात पर ध्यान नहीं देता है। वह पास में ही ज़मीन पर रखा बड़ा सा पत्थर उठाता है और उसकी मदद से दरवाजे पर लगा ताला तोड़ने लग जाता है। तीन बार पत्थर से ताले पर वार करने पर ही खट से ताला टूट जाता है। ए जैसे ताला टूटता है औरत की चीखने की आवाज़ सुनाई देती है, अ। युग कुंडी खोलकर दरवाजे को अपने हाथों से धक्का देने लग जाता है पर दरवाज़ा इतना भारी था कि उस अकेले से धक्का नहीं दिया जा रहा था, इसलिए अभिमन्यु भी उसकी मदद करने लग जाता है।
अभिमन्यु और युग अपनी पूरी ताकत लगाकर दरवाज़ा खोल देते हैं। दरवाज़ा खुलने की आवाज़ आती है। जैसे ही दरवाज़ा खुलता है, धड़धड़ाते हुए जोरों से बारिश होने लग जाती है। दरवाज़ा खुलते ही एक औरत की फिर चीखने की आवाज़ सुनाई देती है, आ। युग डरते हुए कहता है, कौन है? कोठी के अंदर से औरत की आवाज़ सुनाई देती है, मैं YAKSHINI, तेरी मौत। हमारे चैनल पर नई है to subscribe and like comment share ज़रूर करें ताकि आगे की स्टोरी आप लोगों के बीच अपलोड कर सकूँ।